पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। नाम की बहुत महिमा है और राम नाम बेलपत्र के पत्तों पर लिखकर शंकर भगवान को चढ़ाए तो वो अति प्रसन्न होते हैं। और तुलसी पत्र पर कृष्ण नाम लिखकर रख दीजिए तो उसका महत्व एक अलग ही है, है ना। कृष्ण तुलसी पत्र पर लिखे कृष्ण नाम से कृष्ण भगवान का भार हल्का हो जाता है। तो सोचिए नाम का कितना महत्व है। गुरु जी से सुने। जय श्री राधे।
नाम सदस्य केवल नाम, अद्भुत जड़ी। नाम के समान इस त्रिभुवन में कोई ना साधन है और ना कोई साध्य है। आपको हृदय की बात बताएं, पहले नाम लगता साधन है, पहले लगता नाम जपकर हम भगवान को प्राप्त करें, साधन लगता है। फिर एक ऐसी स्थिति आती है कि नाम साध्य बन जाता है, साधन शब्द हट जाता है। प्रभु मिले ना मिले, गति बने ना बने, कुछ इसकी परवाह नहीं रहती, पर नाम नहीं छूट सकता। किशोरी जू से भी प्यारा किशोरी जू का राधा नाम लगता है, लाल जू से भी प्यारा लाल जू का नाम लगता है। मतलब कैसे तुम्हें बताएं, बस हृदय की ऐसी कुछ गति हो जाती है, नहीं चाहिए कुछ, नहीं चाहिए कुछ नहीं, मतलब कुछ नहीं, बस ये जो नाम चल रहा है ये कभी बंद ना हो, ये सतत चलता रहे। हे मेरे प्राणाराध्य, कुछ नहीं चाहिए, भले नरक में रखना, पर ये नाम जो चल रहा है ये कभी, अब इसको आप प्रवचन मत समझना, जीवन की बात हम अपनी कह रहे हैं। हमारे हृदय में था नाम एक साधन है, जिसका साधन करके हम निर्विकार होकर साध्य स्वरूप परमात्मा को प्राप्त होते हैं, ऐसा शास्त्रों में भी वर्णन है और वही धारणा बनाएगी। लेकिन बाद में जब नाम का परिचय कृपा प्रसाद गुरु कृपा से मिला, तब लगा कि नहीं, नाम साधन नहीं, नाम साध्य है। नाम साध, अगर नाम साधन होता तो हमारे साध्य देव ना जपते। हमारे साध्य देव किशोरी किशोर जो है ना, तो हरि रसना राधा राधा रट, हा राधा राधिका पुकारत। लालू महाराज, लाडली जो महाराज, राधा राधा माँ बद वत्स कृष्ण कृष्ण वद, श्याम श्याम वद, सुख को गोदी में राधा राधा मत बोल, कृष्ण कृष्ण बोल, श्याम श्याम बोल। और स्वयं मधुमती नाम की वीणा लेकर श्री लालजू महाराज के नाम का गुणगान करती है। श्यामेति सुंदर वरेति मनोहरेति कंदर्प कोटि ललितेति सुनागरेति सोत कंठ मन्य गृहति मुहुराकुलाक्षी। अशुभ प्रवाह करते हैं। श्याम सुंदर श्याम सुंदर, कोटि कंदर्प दमनीय प्रभु के नाम का उच्चारण, लाडली जू लालजू। अब बोलो, अगर नाम साधन है तो हमारे साध्य देव आराध्य देव परस्पर नाम जप करते हैं। नाम आराध्य देव का भी आराध्य देव निकला। पहले तो चले तो पता चला नाम साधन है, आराध्य देव साध्य है, लेकिन जब नाम ने परिचय दिया तो पता चला कि ये तो आराध्य देव का भी आराध्य देव है। बोले कब भगवान मिलेंगे? क्यों? अभी तुम्हें विश्वास नहीं तुम्हारी जिह्वा पे राधा नाम है, अब तुम्हें क्या चाहिए? इसका मतलब तुम जप नहीं कर रहे हो, सुमिरन नहीं कर रहे हो, नहीं ये प्रश्न नहीं रहता कब मिलेंगे, कितना जपने पर मिलेंगे। नहीं चाहिए, जो चल रहा है वो हो। जब हम जानते भी नहीं थे तब गुरुदेव ने दिया, और जो गुरुदेव ने दिया जब पाया तो कुछ बकाया ही नहीं रह गया, कुछ बकाया नहीं रह गया। न नाम सदृशम ज्ञानम, न नाम सदृशम वृतम, न नाम सदृशम ध्यानम, न नाम सदृशम फलम, न नाम सदृशस्त्यागो, न नाम सदृशः समः, न नाम सदृशम पुण्यम, न नाम सदृशी गति, नामैव परमा मुक्तिर, नामैव परमा गतिः, नामैव परमा शांतिर, नामैव परमः स्थितिः।
नामैव परमा भक्तिर, नामैव परमा मति, नामैव परमा प्रीतिर, नामैव परमा स्मृति, नामैव कारणम जंतुर, नामैव प्रभुरेव च, नामैव परमाराध्यो, नामैव परमो गुरु। नाम यदि आपकी जिह्वा पर चल रहा है और आपने पकड़ लिया कि परम सत्य वस्तु नाम है, इससे बड़ा कोई ज्ञान नहीं है, कोई ज्ञान नहीं इससे बड़ा। बैठा लीजिए, ये जीवन की सार बातें हैं। नाम चल रहा है, अब आपको और कोई ज्ञान प्राप्त करने के लिए नाम छोड़ने की ज़रूरत नहीं है कि थोड़ा चार अध्याय पढ़ लेते हैं अमुक ग्रंथ के तो क्या ज्ञान होगा। सच्ची मान लीजिए, अगर आपकी जिह्वा में नाम चल रहा है तो भगवान ने जो कभी रचा है, जो कभी रचेंगे, जो बोला है, जो बोलेंगे, जो महापुरुषों ने अनुभव किया, वो सब तुम्हारे हृदय में ज्ञान हो जाएगा। सब पढ़ने, कितना पढ़ोगे, बिना पढ़े सब ज्ञान आपके हृदय में हो जाएगा। इसमें विवेक काम नहीं करेगा, विश्वास काम करेगा। इसीलिए आज के सत्संग में पहले बोला कि विवेक से भी जोरदार बात है विश्वास। न नाम सदृशम व्रतम, हमारा एक ही व्रत है कि कभी भी जब तक हमें होश है, सुषुप्ति में चले गए तो श्री जी जाने, या मृत्यु में मूर्छा में चले गए तो श्री जी जाने, इसके अलावा हम कभी भी नाम का विस्मरण नहीं होने देंगे। ये हमारा व्रत है, इससे बड़ा कोई व्रत नहीं। गुरु कृपा से जीवन में ये बात रही कि एक श्वास भी कभी खाली न जाने पावे, मुझे ऐसा अभ्यास करना है। भूखे रहकर प्रसाद पाके, सर्दी में, गर्मी में, भीड़ में, एकांत में, स्वस्थता में, अस्वस्थता में, किसी भी परिस्थिति में हमारे आराध्य देव का नाम न छूटे, यही हमारा सबसे बड़ा व्रत है। और नाम छूट गया, भूखे बैठे, चिंतन अन्न का हो रहा है, चुपचाप रोटी खा लो और नाम जप करो। सबसे बड़ा व्रत नाम। बोले आप तो जो चाहो बोल लो, ऐसा थोड़ी है। तो भागवत में प्रमाण है, सनकादि ने जब भागवत श्रवण की बात कही तो कहा, यदि व्रत रहने से कथा सुनने में अरुचि हो तो भोजन पा करके कथा सुनना चाहिए, क्योंकि चित्त वृत्ति कथा में लगनी चाहिए। तो जो भगवान की लीला है, गुण है, नाम है, महिमा है, हमारा मन इससे हटकर यदि अन्न का चिंतन कर रहा है तो हमें और कोई फल उस व्रत का नहीं चाहिए। चुपचाप भोग लगाओ और पाओ और खूब गाओ, खूब नाचो और प्रभु का नाम चिंतन करो। जितने से मन कहीं और जाए ना, वैसा आप आचरण करो। इसीलिए करें ना नाम सदृशम व्रतम, जिसने व्रत ले लिया है कि नाम नहीं छूटने देंगे, प्राण भले छूट जाए। न नाम सदृशम ध्यानम, ध्यान से सुन लीजिए, नाम का जो ध्यान करते हैं इससे बड़ा कोई ध्यान नहीं, बराबर ध्यान नहीं, या रूप नहीं बोला गया। बोले न नाम सदृशम ध्यानम, नाम राधा, आप अपनी आंखों के सामने राधा नाम लिखा देख रहे हैं, बंद है या खुली है, वो अंदर से राधा राधा राधा, इससे बड़ा कोई ध्यान नहीं, इसी में सब कुछ आ जाएगा। यही तुम्हें लीला में प्रवेश दे देगा, यही तुम्हारे भाव का जागरण कर देगा। प्यारी जू प्यारे जू को जहां तुम लिखा देख रहे हो वही विराजमान देखने लगोगे। नाम के समान कोई ध्यान नहीं। न नाम सदृशम फलम, यदि तुम्हारे हृदय में नाम चलने लगा श्वास प्रश्वास धड़कन के साथ, अब इससे बड़ा कोई साधना का फल नहीं होता। सबसे बड़ी साधना का फल है जब नाम जपना ना पड़े और नाम चल रहा है, यही है सिद्धावस्था। जब तक प्रयास करके नाम को चलाना होता है तब तक वो महाभाग्यशाली साधक कहा जाता है, महाभाग्यशाली है। और जिस दिन नाम पकड़ करके धड़कन के साथ चलता है, जैसे धड़कन हम चलाते नहीं है पर चल रही है, ऐसे जब चलता है तब उसको जो परमानंद का अनुभव होता है, चिदानंद संदोह, वो वही जानता है जिसके चल रहा होता है। ये समस्त साधनाओं का फल है अखंड स्मृति, इसलिए नाम से बढ़कर के कोई फल नहीं है। न नाम सदृश त्यागो, यदि सब कुछ छोड़कर तुम नाम में लगे हो तो तुमसे बड़ा कोई त्यागी नहीं है, नाम न छूटने पावे। अगर आप नाम का निरंतर जप कर रहे हैं तो आपसे बढ़कर कोई त्यागी नहीं, क्योंकि जब तक कहीं राग है तब तक नाम में विक्षेप पड़ेगा। इतना त्याग नाम में ही केवल होता है। क्या बोले, त्रिभुवन की राज्य लक्ष्मी देने पर भी जो आधे पल के लिए प्रभु का नाम नहीं छोड़ता, स्मरण नहीं छोड़ता, वही महाभागवत। इससे बड़ा त्याग होगा?
अपने प्यारे के नाम के आगे त्रिभुवन की राज्य लक्ष्मी फीकी लगने लगी, ये सबसे बड़ा त्यागी। ये कौन बनाएगा? नाम आपको बनाएगा। इसलिए कह रहे न नाम सदृश त्यागो, न नाम सदृश शमः। जो इंद्रियों का दमन करके, इंद्रियों का निग्रह करके जितेंद्रिय होया, हुआ जाता है, बड़ा प्रयास करने पर भी सफलता मिलनी कठिन होती है। लेकिन नाम जापक को कोई अन्य प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है, इंद्रियाँ जड़ मूल से निर्विषय हो जाएँगी। अभी यौवन अवस्था है ठाकुर हरिदास जी की, और वैश्या उनको भ्रष्ट करने के लिए सज धज के आई है। उनको बुद्धि नहीं लगानी पड़ी कि ये हमारी साधना में बाधा है, हे भगवान बचा लो या कुछ कुछ नहीं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण। वही गूंज रहा है, तीन दिन में उसका परिवर्तन होकर हरिदासी बन गई। भगवत अनुराग के मार्ग में चल पड़ी और कोई प्रभाव नहीं पड़ा। ये जितेंद्रियता के लिए इन्होंने पद्मासन नहीं लगाया, प्राणों का शमन करके उनको सूक्ष्म नहीं किया, विवेक से विचार नहीं किया, केवल नाम के बल से इंद्रियों का ऐसा दमन हो गया, मन का ऐसा निग्रह हो गया कि जैसे कोई उल्टी खाना ही नहीं चाहेगा, ऐसे ही सारे भोग उनके लिए व्यर्थ हो गए। सबसे बड़ा समन इंद्रियों का नाम से होता है। खूब नाम जप करो, देखो रुचि ही नहीं रह जाएगी। न नाम सदृशम पुण्यम, नाम से बढ़कर के कोई भी पुण्य नहीं। एक किलो सोना, दस किलो सोना, दस करोड़ रुपया, ज़मीन, ये वो दुनिया की सब नाम के बराबर नहीं। आप कह रहे हो तो मैं बोलते चले जा रहे हो, कैसे कह रहे हो कि हमने सुना है स्वर्ण का दान, अमुक दान, कन्या दान, अन्न दान, ये दान, वो दान, आप कह रहे हो कोई नहीं। तो प्रमाण से बात पुष्ट होती है। एक बार श्री सत्यभामा जी ने नारद जी के चरण पकड़े और कहा, प्रभु मेरे मन में एक बात है, पूछूँ आपसे? उनका अवश्य पूछे। बोले, जो बहुत प्राणों से भी अधिक प्रिय हो वो केवल हम ही को मिले, ऐसा कैसे हो सकता है? तो उन्होंने कहा, शास्त्र प्रमाण जो प्रिय वस्तु हो उसे दान कर दो तो कई गुना बढ़ करके मिलती है। उन्होंने वस्तु शब्द बोला था, जो बहुत प्राणों से प्रिय हो और वो सदैव मेरे पास रहे वस्तु। तो उनका हमने शास्त्रों में, रचनाकारों में, महापुरुषों में ये बात देखी है कि वो कहते हैं कि यदि जो प्रिय वस्तु है उसका दान कर दिया जाए तो कई गुना बढ़कर मिलता है।
अच्छा क्योंकि भगवान सबके प्राण प्रिय हैं, रुक्मिणी जी के भी हैं, जाम्बवती जी के भी हैं, कालिंदी जी के भी है, और भी। तो सत्यभामा जी को लगता था निरंतर मेरे पास मेरे प्राण प्रिय, सबको लगेगा। तो उनका प्रभु फिर सबसे प्रिय श्री कृष्ण है। दान कर दो, सिद्धांत है। किसको दान करें? बोले हम बाबा जी इससे बढ़िया पात्र कहाँ मिलेगा, अभी को दान कर दो। कहा ठीक। बुलाए गए ब्राह्मण, संकल्प पढ़ा गया, हरे ओम समर्पयामी। सत्यभामा जी ने श्री कृष्णचंद्र जी कहा, नारायण जी का बीणा उठाओ, चलो हमारे साथ। सत्यभामा जी ने कहा, आपने तो कहा था कि कई गुना बढ़कर आपके पास मिले, तो बोले आगे फल मिलेगा, अब तो आपने हमें दान कर दिया। रोने लगी, प्रभु ऐसा हम इन्हीं के लिए तो कह रहे हैं ना कि एक क्षण भी मैं इनसे विलग नहीं रह सकती, इनका वियोग नहीं सह सकती, चरणों में गिर गई। अच्छा तो फिर तुम ऐसा करो, इनके बराबर कुछ दे दो तो इनको हम छोड़ देंगे, वो चीज ले लेंगे। इनके बराबर एक श्री कृष्ण क्या इतना संपत्ति, एक श्री कृष्ण। अभी तराजू लाया जाता, एक पल्ले में चढ़ाओ, जितनी संपत्ति कहोगे द्वारिकाधीश की संपत्ति, अब वो पटरानिया है, कोई पूरा अधिकार है। इसी को हटाने के लिए लीला की थी। अब पूरा का पूरा सब, एक तरफ प्रभु, एक तरफ बड़ा तराजू करके स्वर्णाभूषण सब, रतन हीरा जवाहर, प्रभु की जो पटरानियां उनके पास कोई कमी होगी। श्री कृष्ण का पल्ला तो नीचे ही जमा हुआ है, अभी उठा ही नहीं। अब होश उड़ गए कि अगर बराबर नहीं दे पाई तो नारद जी तो ले जाएंगे हमारे प्रभु को। रुक्मिणी जी के पास गई, चरणों को पकड़ा, बहन बड़ी गलती हो गई, हमने ऐसा ऐसा किया। अब बात तब बनेगी जब पलड़ा में समान वस्तु, तो आप भी अपने ये सब आभूषण आपके भी प्रीतम है ना। अब बात आ रही कि आपके भी है ना, नहीं कह रही थी केवल मेरे ही रहे ऐसे। सब रानी पटरानी सबके चरण पकड़े। रुक्मिणी जी तब तक मौन नहीं, महालक्ष्मी का अवतार है, चुप रहे, सब प्रयास कर लिया, मुस्कुराते रहे। अब जब देखा कि पढ़ने ही नहीं उठ रहा, रोने लगी, अब क्या होगा? रुक्मिणी जी ने कहा आप चिंता मत करो, मुझे पता है किससे तौले जाएंगे। एक तुलसी दल लिया और लिखा कृष्ण, और हटाओ सब अपने आभूषण, और जी ही ऐसे रखा, प्रभु का पल्ला हल्का हो गया, नाम का पल्ला भारी हो गया। तुलसी दल लिया और नारद जी ने अपनी जिह्वा पे विराजमान किया, कृष्ण कृष्ण कृष्ण। चल महिमा, नाम के सदस्य नामी हल्का पड़ गया। उस दिन सुना था, एक तरफ नामी है, एक तरफ नाम जापक है, कैसी अद्भुत महिमा नाम जापक की।
न नाम सदृशी गति ही। बड़ी बड़ी महामहिम गतियाँ साधना के द्वारा प्राप्त होने वाली वर्णन की गई, लेकिन जिसने केवल नाम का वो एक बार सुनाया था, दो बार राम राम चढ़ के छाती में तो भगवान के जब साकेत धाम पहुँचे तो भगवान ने कहा, कोई भी महापुरुष पधारे तो मेरे पार्षद जाते हैं लेने के लिए, लेकिन तुम सब महामहिम महाभागवत मेरे पास लाए, देखो मेरी गोदी में बैठा है, फिर भी इसकी जो नाम की महिमा है, इसको जो दुलार मिलना चाहिए, फिर भी मैं संकुचित हूँ कि वो दे नहीं पा रहा हूँ, गोदी पे बैठाल के। नाम के समान कोई गति नहीं है। किसी तपस्वी के पैर दाबते हुए भगवान आज तक नहीं इतिहास में पाए गए। किसी तपस्वी के, किसी जितेंद्री के नाम जापक संतों की सेवकाई करते हुए भगवान को पाया गया। इसलिए नाम से बड़ी कोई गति नहीं है। अगर आपको ये विश्वास हो जाए तो जब राधा राधा चल रहा है तो हमें क्या चाहिए? परम ज्ञान, परम व्रत, परम पुण्य, परम त्याग, परम फल मुझे प्राप्त है अभी राधा राधा राधा। अब हमें कोई गति मति पुण्य फल ज्ञान ध्यान नहीं चाहिए। इसी का ध्यान, इसी का श्रवण, इसी का ज्ञान की सबसे सर्वोपरि वस्तु मुझे मिल गई जो हरि भी जपते हैं। नामयु परमा मुक्तिर। परम मुक्ति क्या है? मुक्ति तो सुनी गई, लेकिन मुक्ति से भी जिसकी मुक्ति हो गई वो परम मुक्ति है। मोक्ष की भी चाह को जो मिटा दे वो है नाम। मोक्ष की चाह भी मिटा दिया। हाँ, नर्क स्वर्ग अपवर्ग आस नहीं त्रास है, जा राखो ता रहो मान सुख राशि है। नर्क में रखो, परम पद में रखो, स्वर्ग में रखो, मुझे कोई परवाह नहीं है। जहाँ रखोगे वहाँ का नाम चल रहा है, अब क्या परवाह। परमा गति ही। जब नाम चल रहा है आपका विश्वास है तो आपका हृदय शीतल रहेगा और हृदय से बार बार निकलेगा, बस बस प्रभु अब कुछ नहीं चाहिए, कृतार्थ हो गया। आपका नाम निरंतर चल रहा है, अब नहीं, सब कुछ मिल गया नाथ, बस ये न छूटे ऐसी कृपा करते रहना। जब नाम पे प्रीति होगी तो देख लेना आप। नामयु परमा स्थिति ही। पूज्य श्री करह के रामदास जी महाराज, बिल्कुल संवरण लीला का समय ही था, तब उनके हमें दर्शन प्राप्त हुए कृपा से। एक संत भगवान ने कहा, करह आश्रम है, पूज्य श्री राम रामदास जी महाराज पधारे, उनकी महिमा भी सुनी, तो दौड़ करके गए।
वृद्धावस्था है, नेत्र अर्ध निमीलित है और श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम मतलब मूर्छा जैसी है और आप कान लगा के सुनो तो यहाँ वायु से निकल रहा था, श्री राम श्री राम श्री राम। एक एक रोम पुलकित सैया पर पड़े थे, आँखें एकदम उन्मनी अवस्था की, सिद्ध महापुरुष थे। वो जिस पटिया पे बैठते थे ना, वो पटिया देवताओं की तरह पूजित होकर कामना पूर्ति करने वाली बनी। लोग अपनी कामनाएँ मान जाते, मेरे पुत्र हो जाए, पटिया को दूध से स्नान कराया, पूजा, वो दूध पिया, पुत्र हो गया। मतलब कितनी वो एक देवता की तरह पटिया पूजने लगी जिसमें नाम जप किए बैठ करके। बड़े बड़े महापुरुषों को देखा। एक सेनपुर में संत भगवान गंगा किनारे भ्रमण करते आए थे, वयोवृद्ध थे। वो जैसे बच्चा नहीं ऐसे घुटने समेट के लेटता है, ऐसे वो लेटे रहे थे। दो तीन दिन रुके थे। नई अवस्था में ये जानकारी करने की बड़ी जिज्ञासा रहती कि इनका साधन क्या है, ये कहाँ स्थित है। जब जितना समझ में आता आता नहीं तो फिर कृपा सिंधु संत जन होते हैं, उनसे पूछने की चेष्टा होती। तो उनको देखते बस गंगा स्नान कर लिए, फिर वैसे लेट गए। भोजन के लिए प्रार्थना करो, भोजन पाया, फिर लेट गए। न टहलना न घूम, बस ऐसे। तो हमें लगा वृद्ध शरीर होंगे, लेकिन लगा ऐसा नहीं हो सकता। एक ही स्थिति में बराबर बने रहना, ये तो साधन से हो सकती है, ये कोई शरीर की अव्यवस्था से नहीं। नहीं तो कितना भी वो चार कदम तो टहलता है, कोई दूसरा उनके लक्ष्य। गंगा किनारे चल दिए तो चल दिए, जहाँ तो बैठना नहीं है, बस ले वैसे ही बच्चों की तरह से घुटने करके। तो नजदीक गए, प्रणाम किया, महाराज आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। देखा, क्या बात करोगे बच्चा? महाराज जी बार बार हमारे अंदर प्रश्न आ रहा है कि आप ऐसी विश्राम स्थिति जो प्राप्त किए हैं, ये कोई शारीरिक विश्राम स्थिति नहीं, मुझे ऐसा बार बार लगता है कि कोई आध्यात्मिक स्थिति के अंतर्गत ये है। हम कोई तर्क वितर्क से नहीं, हम जानना चाहते हैं कि ऐसी क्या स्थिति होती है जो आप ऐसे बच्चों की तरह ऐसे पड़े रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि गुरुदेव ने हमें जब नाम में तन्मयता के लिए कहा, तो जब शरीर स्वस्थ था तो आसन में बैठते थे। फिर मुझे ये आसन इतना प्रिय लगा कि शरीर ढीला करके ऐसे, तो बोले इसमें कई कई घंटे तक नाम की समाधि बनी रहती है। निरंतर नाम चलाने के लिए ये मुझे सुविधाजनक पड़ा, इसलिए ऐसा।
नाम में। चित्रकूट में मंदाकिनी के बीच में ऐसे शिला पर शयन करते, वहीं लेटे रहते, निकल के गलियों से जाते, जो मिल जाता खाते, फिर आ जाते। और घोर गर्मी के दिनों में मोटा कंबल ऐसे। आश्चर्य, संतों भ्रमण में बड़ा अनुभव हुआ। संतों को देखा कि मतलब इस लोक से तो परे ही होते हैं। इंतजार करते रहे जब वहां से उठे मंदाकिनी से, ऐसा नजदीक आते हुए आनंद मिल रहा था उनके, एक दिव्य आनंद, कोमल त्वचा एकदम अस्थिमात्र हुए, तेजमय मुखारविंद और एक फटा काला कंबल ऐसे उड़े। तो पीछे लगे, महाराज महाराज एक मिनट बात कर लीजिए, महाराज जी एक मिनट बात कर लीजिए। काफी दूर जब पीछे चले तो पीछे मुड़े से, क्या है, एक मिनट बात करना चाहिए। नहीं नहीं क्या बात करना, नहीं हमारी इच्छा है, एक मिनट आप, अगर आप गुरुजन बात नहीं करेंगे तो अपने जैसे साधक कैसे सतमार्ग का हम आश्रय ले पाए। महाराज जी एक मिनट बात, वो बैठ गए ऐसे, हाँ बोलो क्या बात। वो पहला प्रश्न तो यह कि आप इतनी गर्मी में जब एक कपड़ा भी नहीं उड़ा जा रहा, वहां पत्थर ही अधिक पहाड़ इलाका तो ज्यादा गर्मी होती है, तो आप कंबल इतना कैसे उड़े? तो उनका अभ्यास, बारह महीना ऐसे रहते हैं, एक लंगोटी और एक कंबल, ठीक अभ्यास ऐसा। महाराज जी आप मंदाकिनी की विक्षेप रहित निरंतर भजन की स्थिति बनी रहे, कोई हमारे पास ना आवे, कोई हमसे बात ना करे, इसलिए महाराज जी आपका भोजन कैसे चलता है? अभी जा रहे हैं दो चार गलियों में बिना कुछ मांगे बिना बोले ऐसे प्रभु दे देंगे तो पालेंगे, नहीं फिर शिला पे आके बैठ जाएंगे। वैसे मतलब आप अपनी तरफ से कृपा करके बोलिए। तो उनका नाम का निरंतर जप किया जा सकता है, लेकिन मंत्र का पवित्र अवस्था में, यदि मंत्र पवित्र अवस्था में जपा जाएगा तो काम आदि विकार घेर लेंगे। उठे और चल दिए। नाम जो निरंतर जपता उसको जो सिद्धि प्राप्त होती है, उसकी जो स्थिति होती है, बड़ी ठोस स्थिति होती है। बस नाम में प्रीति होना बड़ा कठिन है, नाम में प्रीति होना, नामयु परमा प्रीति, नाम में यदि प्रीति हो गई तो सब कुछ, प्रेम मूल यह नाम है, प्रेम का मूल तो नाम ही है। कौन सी प्रीति बकाया रह जाएगी जब नाम। गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे, भगवान उमापति को साक्षी करके कहता हूं, शंकर को, मेरी जीभ गल जाए अगर मैं थोड़ा भी ऐसा। ये रा और माँ ये दोनों माई बाप हैं, रा माँ ये दोनों माई बाप हैं, इन्हीं के जो कुछ है तुलसी के पास वे दो अक्षर का है, रा माँ। तो ऐसे ही हाथ उठा के अपने भी गर्व से कह सकते कि जो कुछ है दो अक्षर का प्रभाव, राधा द्व्यक्षरा पराविद्या।
परमा स्मृति ही। अगर नाम चल रहा है तो इससे बड़ी कोई स्मृति नहीं परम स्मृति नाम है। नामैव कारणम, समस्त जीवों का परम कारण नाम है। अगर नाम ना हो तो प्रभु का भी परिचय कैसे प्राप्त होगा? कौन है ये? बोले, राम जी है। ये कौन? कृष्ण जी है। ये कौन? शिव जी। परिचय कौन दिला रहा है? तो प्रभु का भी कारण कौन हुआ? नाम ही तो हुआ ना। सबका कारण प्रभु तो प्रभु का भी कारण नाम है। अगर नाम ना हो तो प्रभु का परिचय हाथ में प्रभु की छवि हो तो भी नहीं जा। ये कौन है? बोले, बालाजी। अच्छा नाम ही तो परिचय करा रहा है। ये कौन? ये तो वैष्णो देवी है। है हाथ में लेकिन हम नहीं जान रहे, परिचय कौन करा रहा है? नाम करा रहा है। नामयु प्रभु रेवच वो बड़े भाग्यशाली जिन्होंने अपना आराध्य देव माना है नाम को। सिंहासन में आठों पहर दुलार नाम का ही हो रहा है। श्री जी जो है ना, राधा नाम नाम का दुलार हो रहा है। नाम ही हमारा हृदय हार। हर्ष में देखो, राधा नाम। नाम ही छाती के अंदर भी है, बाहर भी छाती। अगर नाम चल रहा है ना तो जागृत शयन रहे तो उर ऊपर मणिकंचन जो पाची। अरे मान जाओ मान जाओ, भटकने की ज़रूरत नहीं, भागने की ज़रूरत नहीं। बहुत बड़ी बहुत बड़ी वस्तु है नाम। नामयु परमाराध्यो। केवल प्रभु ही नहीं है, प्रभु का भी प्रभु है नाम, इसलिए नामयु परमाराध्यो और नामयु परमो गुरु। नाम गुरु का भी परम गुरु है। कैसे? क्योंकि गुरु को जो प्राप्त हुआ वो नाम से ही प्राप्त हुआ है। आपको जो दिया है ना, जो गुरु को प्राप्त हुआ वही नाम दिया है। नाम सुकृत धन अपनी जीवन, गुरुदेव का जीवन क्या है? नाम और मंत्र। गुरुदेव, अरे बोले गुरुदेव ने क्या दिया? अपना जीवन दे दिया तुम्हें। नाम मंत्र इससे बढ़कर नहीं। तुम तो सेव संतरा रुपया पैसा, गुरु ने अपना जीवन दे दिया। जिस जीवन में जी रहे, जिस जीवन की महामहिमा है, वो आपको दे दिया। अब आप उसको ना समझे, ये आपकी मूढ़ता है। पाए रतन चिन्ह नहीं। तो श्री कबीर साहब कह रहे हैं कि गुरु ने मोहि दीनी अजब जड़ी, अब सोई जड़ी मोहि प्यारी लागत। ये जो गुरुजी ने मुझे औषधि दी ना, भव रोग की अचूक औषधि, नाम, जड़ी माने होते औषधि, नाम। बोले अमृत रसन भरी, इसमें रस भरा हुआ है। क्या? राधा नाम सुधा रसम।
जय हनुमान, जय सिया राम, संकट मोचन कृपा निधान। जय।